Hello everyone, I am doctor Kanishka Kaushik, welcome you all on Toppers Stop. So guys, कई दिन से रिक्वेस्ट आ रही थी जब मैं labour code 2019 और 20 के डिफरेंसेस को बता रही थी कि न्यू labour code 2020 को भी डिस्कस कीजिए। तो गाइस ये वीडियो जो है ये आपकी ओवरऑल इंपॉर्टेंट होने वाली है आपकी epfo प्रीलिम्स के लिए, इंटरव्यू के लिए। और देखिए बहुत सारे epfo के जो स्टूडेंट्स हैं वो civil services के भी एस्पिरेंट है। तो आपको मैं एक यहाँ पे एक मेंस का क्वेश्चन भी बताऊंगी। तो ये वाली जो कोर्स हैं ये इतने इंपॉर्टेंट है कि बहुत चांसेस हैं कि आपसे मेंस में भी इसके बारे में पूछा जा सके। तो आप जो है आप इस वाली वीडियो से अपना मेंस का भी आंसर एज इट इज़ लिख सकते हैं पूरा कंप्लीटली। इंटरव्यू epfo का दे रहे हैं तो वो कंप्लीट अटैम्प्ट कर सकते हैं और प्रीलिम्स तो इसके अंदर कवर है ही है। तो चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए जो स्टार्टिंग है वो मैं पहले क्वेश्चन से ही कर देती हूँ ताकि आप क्वेश्चन देख ले तो बाद में आपको वीडियो समझने में आसानी रहे कि आपको क्या पॉइंट जो है वो लिखना है। और इंटरव्यू में आपसे कोई भी एडवांटेजेस, कंसर्न्स क्या है, कंक्लूजन क्या है, ये पूछा जा सकता है, तो वो सारी डिटेल्स यहाँ पे बताई जाएगी। तो क्वेश्चन जो आपको मेंस के लिए प्रिपेयर करना है वो इस वे में करना है कि discuss how recently pass labour codes on have a transformative impact on labour empowerment India. तो आपसे, आपसे यहाँ पे बेसिकली पूछा गया है, डिस्कशन के लिए कहा गया है, तो आपको ओवरऑल सारी डिटेल यहाँ पे बतानी है कि क्या ये labour codes हैं, क्या इसके कंसर्न्स है, क्या बेनिफिट्स होंगे और लास्ट में आपको कंक्लूजन देना है। तो ये जो होगा आपका एक अच्छा आंसर बन जाएगा। और उसी के साथ जो है जितने भी चैलेंजेस आप से देखिए कि स्पेसिफिकली पूछा गया है तो चैलेंजेस तो आपको यहाँ पे लिखने ही लिखने हैं जो भी इस कोर्स से एसोसिएटेड है। तो अगर आप कहीं पे अपने नोट्स बनाते हैं तो आप इस क्वेश्चन को नोट कर लीजिए और आंसर्स के भी नोट्स बनाने शुरू कर दीजिए। तो देखिए सबसे पहले शुरू करते हैं एक प्रीलिम्स के पॉइंट से, जो कि आपका पॉलिटी का भी पॉइंट हो सकता है कि जो लेबर है वो कौन सी लिस्ट के अंदर आता है कॉन्स्टिट्यूशन के। तो हमें पता है हमारे तीन कॉन्स्टिट्यूशन की लिस्ट होती है, यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट। तो कंकरेंट लिस्ट जिसके ऊपर की यूनियन गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों ही लॉज बना सकते हैं, तो ये कंकरेंट लिस्ट के अंदर लेबर का जो सब्जेक्ट है वो आता है। रिसेंटली क्या किया है कि पार्लियामेंट ने थ्री लेबर कोड्स को पास किया है, जिनके नाम है first is labour code on industrial relation, second is occupation safety health and working condition and last is social security के ऊपर। तो यहाँ पे बेसिकली जितनी भी कंट्री की कॉम्प्लेक्स लेबर लॉज थी उनको सिंप्लीफाई करने के लिए और उसी के साथ वर्कर के बेनिफिट्स से कंपनसेट करते बिना, मतलब कि वर्कर के बेनिफिट्स के ऊपर भी कोई असर ना आए और उसी के साथ जो इकोनॉमिक एक्टिविटी है उसको भी एक बूस्टअप मिल जाए, इन सारी चीज़ों को कंसिडर करके न्यू लेबर कोड्स को बनाया गया है। तो यहाँ पे जो न्यू लेबर कोड्स है उनका लेबर रिलेशंस जो इंडिया के अंदर है उनके ऊपर एक ट्रांसफॉर्मेटिव इम्पैक्ट देखा जाएगा। ये अगर आप आंसर के लिए देख रहे हैं, मेंस के आंसर के लिए, तो आप इंट्रोडक्शन के अंदर ये पॉइंट डालेंगे, ठीक है। और वैसे जो और स्टूडेंट्स है सिर्फ epfo का जो पेपर दे रहे हैं उनके लिए ये एक बेसिक इंट्रोडक्टरी हो गया। तो यहाँ पे जो है इसके साथ जो है कोड ऑन वेजेस एक्ट जो 2019 के अंदर बनाया गया था, इसके साथ जो ये तीन नई लॉज बनाई गई है, ये बेसिकली सेंट्रल और जो स्टेट लॉज है लेबर को, उन सबको अमलगमेट करेगी, उन सबको मिला देती है। तो यहाँ पे देखिए second national commission on labour जो 2002 के अंदर बनाया गया था, उसमें ये रिकमेंडेशन दी गई थी कि आपको इस तरीके के लेबर कोड्स को अडोप्ट करना चाहिए। ये आपका नेक्स्ट प्रीलिम्स का पॉइंट है। और इसके अंदर टोटल कितनी लॉज को अमलगमेट किया गया है, मिलाया गया है, तो हंड्रेड स्टेट लॉज को और फोर्टी सेंट्रल लॉज जो है डिफरेंट इंडस्ट्रीज, ऑक्यूपेशन और रीजन्स की एक साथ लाई गई है और उनको मिला के ये कोड्स बना दिए गए हैं। सबसे पहले आपको देखना है कि कौन से कोर्स के अंदर कौन सी जो है मेन स्पेसिफिक, मतलब कि आपको पूरी डिटेल नहीं जाना, अब सौ स्टेट लॉ या चालीस सेंट्रल लॉ तो याद नहीं कर सकते ना यार आप यहाँ पे। तो यहाँ पे जो मेन है आपको बस वो याद रखने की जो सोशल सिक्योरिटी कोड है उसके अंदर नाइन टोटल लॉज को सबस्यूम किया गया है। ये नंबर आप याद कर लीजिएगा, जैसे कि एम्प्लॉयज़ प्रोविडेंट फंड एक्ट 1952 हो गया, मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट 1961 हो गया, और उसी के साथ जो इंडस्ट्रियल रिलेशन कोड जो बनाया गया है उसके अंदर industrial dispute act 1947, trade union act जो 1926 की है, इंडस्ट्रियल एम्प्लॉयमेंट स्टैंडिंग ऑर्डर जो 1946 का है उसको सबस्यूम किया गया है, और उसी के साथ जो occupational safety health and working condition code है उसने टोटल थर्टीन लेबर लॉ को रिप्लेस किया है। तो ये जो है आपका मेंस के आंसर तरीके से भी हो गया और जो स्टूडेंट्स है epfo के उनके प्रीलिम्स पॉइंट हो गए। अब देखते हैं कि ये जो तीन labour code 2020 के हैं इनके की प्रपोजल क्या है। इसको शुरू करने से पहले मैं सभी स्टूडेंट जो कि यहाँ पे न्यू है हमारे सब्सक्राइबर्स उनको बता दूं कि गाइस 2019 और 2020 के जो लेबर कोड्स है उनके बीच में प्रॉपर डिफरेंस के ऊपर मैंने टोटल चार वीडियोस बना रखी है। उनकी जो PDF है वो भी Telegram चैनल पर हमारे पे अपलोडेड है ऑलरेडी, वहाँ पर भी आप देख सकते हो, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। आप epfo की प्लेलिस्ट के अंदर जाएंगे तो वहाँ पर आपको वो वीडियो आसानी से मिल जाएगी, या फिर आप इंडस्ट्रियल रिलेशंस के अंदर जाके भी प्लेलिस्ट की इनको देख सकते हैं। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं इंडस्ट्रियल रिलेशन कोड बिल 2020 से। तो यहाँ पे अगर मैं एक सबसे सिंपल पॉइंट आपको बताऊं तो वो ये है कि इस कोड के थ्रू जो कंपनीज है उनके लिए एक प्रोसेस को इजी कर दिया गया है कि वो वर्कर्स को कभी भी हायर कर सकते हैं, कभी भी फायर कर सकते हैं, मतलब कि उनको अपॉइंट भी कर सकते हैं और उनको जॉब से भी निकाल सकते हैं। ये सिंपलेस्ट पॉइंट है इस कोड का। उसके साथ ये कहा गया कि देखिए क्या होता था पहले कि जो कंपनीज हैं उनको जो कि 300 वर्कर्स को एम्प्लॉय करती थी उनको जो है रूल्स फ्रेम करने पड़ते थे कि वो किस तरीके से अपने इंडस्ट्रियल एस्टेब्लिशमेंट के अंदर किसी वर्कर को एम्प्लॉय करेंगे। तो अब जो है इस तरीके के रूल्स को फ्रेम करने की उनको ज़रूरत नहीं है कंपनीज को, जो कि थ्री हंड्रेड वर्कर्स जो हैं उनको अपॉइंट करते हैं। प्रेजेंटली जो ये कंपलसरी था वो हंड्रेड वर्कर्स के लिए था कि मतलब कोई एस्टेब्लिशमेंट जो है वो हंड्रेड वर्कर्स को अपॉइंट कर रही है तो उनके लिए कंपलसरी हो जाता है कि जो है उनको फ्रेम रूल्स करने पड़ते थे, बट अब 300 वर्कर्स तक भी इसको नहीं करना ज़रूरी है। उसी के साथ जो वर्कर्स फैक्ट्रीज के अंदर काम कर रहे हैं, अगर उनको कोई ग्रीवेंस होता है फैक्ट्री से तो वो अगर स्ट्राइक करना चाहते हैं तो उनको पहले से ही 14 डेज एडवांस में नोटिस देना होगा एम्प्लॉयर को कि भाई हमारा ये इशू है, इसके लिए हम जाके स्ट्राइक करना चाहते हैं। अभी तक ये जो प्रोविज़न था ये सिर्फ जो था पब्लिक यूटिलिटी सर्विसेज के अंदर जो वर्कर्स काम क्या करते थे उनके ऊपर अप्लाई था, मतलब कि इसके अलावा जो कोई एस्टेब्लिशमेंट में स्ट्राइक करता था उसको एडवांस नोटिस नहीं देना होता था, सिर्फ पब्लिक यूटिलिटी सर्विसेज के अंदर वर्कर्स जो थे उनको इस तरीके का नोटिस देना होता था। ये सारी चीज़ें मैंने उन डिफरेंसेस वाली वीडियो में एक्सप्लेन करा है एक एक क्रम, तो वहाँ पे आप पढ़ लीजिए। इस वीडियो को मैं लंबा नहीं करना चाहती इसलिए मैं अभी यहाँ एक्सप्लेन नहीं कर रही हूँ। तो यहाँ पे जो है हर इंडस्ट्रियल एस्टेब्लिशमेंट जो कि 20 या उससे ज़्यादा वर्कर्स को एम्प्लॉय करती है उनको कहा गया है कि आपको एक या उससे ज़्यादा ग्रीवेंस रिड्रेसल कमेटी जो है वो बनानी चाहिए ताकि जो भी एम्प्लॉयज़ के ग्रीवेंसेज है उनको, उनके डिस्प्यूट्स को रिजोल्व किया जा सके। उसी के साथ ये भी कहा गया है कि आपको एक रीस्किलिंग फंड को भी प्रपोज करना चाहिए, मतलब कि सेटअप करना चाहिए, ये प्रपोज किया गया है। और ये रीस्किलिंग फंड जो है वो किस लिए बनाया गया है, ताकि जो रिट्रेंच्ड वर्कर्स है जिनको आप जॉब से हटा देते हैं उनके स्किल्स में हेल्प करने के लिए उनको फंड्स प्रोवाइड किया जाएगा। नेक्स्ट आता है यहाँ पे occupational safety health and working condition code bill 2020 का। तो यहाँ पे बेसिकली जो एम्प्लॉयर की ड्यूटीज़ होती हैं उनको बताया गया है कि क्या है और एम्प्लॉयज़ की ड्यूटीज़ को भी बताया गया है किसके सेंस में बताया गया गया मतलब कि किस एक रिगार्ड में किया गया है। तो जो सेफ्टी स्टैंडर्ड्स होते हैं किसी भी एम्प्लॉय के डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स के अंदर उनके हेल्थ के ऊपर फोकस करना, उन वर्कर्स की वर्किंग कंडीशंस के ऊपर कितने आवर्स जो है वो वर्क कर रहे हैं, उनके लीव्स, इससे रिलेटेड जो भी इशूज़ होंगे वो आपके occupational safety health and working condition code bill 2020 के अंदर सबस्यूम कर दिए गए हैं। यहाँ पे देखिए एक चीज़ आपको याद रखनी है कि ये जो कोड बनाया गया है ये सिर्फ परमानेंट वर्कर्स के लिए नहीं बनाया गया है, यहाँ पे जो कॉन्ट्रैक्चुअल वर्कर्स है उनके राइट्स को भी रिकॉग्नाइज किया जाएगा इस कोड के अंदर। ये जो कोड है ये बेसिकली एम्प्लॉयर्स को फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करता है, मतलब कि कि वो वर्कर्स जो हैं उनको फिक्स टर्म बेसिस पे एम्प्लॉय कर सकते हैं और अकॉर्डिंग टू रिक्वायरमेंट कि जिस टाइम उनको रिक्वायरमेंट है सिर्फ उसी टाइम पीरियड के लिए उसके बेसिस ऑफ रिक्वायरमेंट पे उनको एम्प्लॉय करे और इसमें कोई भी किसी भी सेक्टर के ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं लगाई गई है for the regard of employment. After जो है इसके बाद जो आता है कि यहाँ पे स्टैट्यूटरी बेनिफिट्स जो हैं वो भी प्रोवाइड करने की बात की गई है, जैसे कि सोशल सिक्योरिटी के बेनिफिट्स हो गए, वेजेस के हो गए, फिक्स टर्म एम्प्लॉयज़ को जो दिए जाते थे वो अब जो उनके परमानेंट काउंटर पार्ट्स को मतलब कि जो दिए जाते थे अब वो टेम्परेरी जो वर्कर्स एम्प्लॉय किए जा रहे हैं या जो कॉन्ट्रैक्ट्स पे किए जा रहे हैं उनको भी वो सारे सोशल सिक्योरिटी के बेनिफिट्स प्रोवाइड किए जाएंगे कोड के अंदर, ठीक है। तो उसी के साथ जो है ये भी कहा गया है कि कोई भी जो वर्कर है उसके अगर हम वर्किंग आवर्स की बात करते हैं तो कोई भी एक पर्सन एक दिन में आठ घंटे एट आवर्स से ज़्यादा का काम नहीं कर सकता। और अगर हम वीकली डेज़ की बात करते हैं तो एक वीक में वो सिर्फ सिक्स डेज़ काम करेगा, उससे ज़्यादा काम वो नहीं कर सकता, वरना ये कोड के अगेंस्ट हो जाएगा। अगर कोई एम्प्लॉय जो है वो एट आवर्स से ज़्यादा काम कर रहा है किसी भी वजह से, उस टाइम रिक्वायरमेंट है, तो उसको जो है ओवर टाइम देना होगा। अब यहाँ पे आप एक समझेंगे कि किस तरीके से उसको वेजेस पे की जाएगी। मैं जस्ट एक सिंपल एग्जांपल दे रही हूँ कि जैसे कि एक जो पर्सन था उसको एक घंटे काम करने के नॉर्मल अपना जो आठ घंटे का टाइम था नॉर्मल जॉब के अंदर, उसको पर घंटे के दस रुपये मिलते थे, ठीक है। पर अगर वही पर्सन जो है वो ओवर टाइम कर रहा है तो उस एक घंटे के उसको दस रुपये नहीं मिलेंगे, उसको बीस रुपये मिलेंगे। मतलब कि जो वेजेस प्रोवाइड की जाएगी, जो भी आ, मतलब कि उनको अमाउंट पे किया जाएगा वो ट्वाइस होगा जो रेट उसको पहले प्रोवाइड किया जाता था, ठीक है। तो यहाँ पे किसी भी एस्टेब्लिशमेंट के लिए, चाहे वो छोटी हो चाहे वो बड़ी हो, तो अगर कोई छोटी से छोटी <coughs> सॉरी अगर कोई छोटी से छोटी एस्टेब्लिशमेंट है जिसके अंदर 10 वर्कर्स भी अगर काम करते हैं तो उनके ऊपर ये प्रोविज़न जो है वो अप्लाई होगा। उसी के साथ कोड के अंदर जो है वो जेंडर इक्वालिटी की बात की गई है, जिसमें कि वीमन वर्कफोर्स जो है उसको एम्पावर करने की बात कही गई है। यहाँ पे ये नहीं डिपेंड करता कि मतलब कौन सा टाइप ऑफ वर्क के लिए वीमन की बात की जा रही है, सभी टाइप ऑफ वर्क्स में जो फीमेल वर्कर है उनको इंक्लूड किया जाएगा और इनसे जो है कंसेंट लिया जाएगा कि आप छः बजे, सुबह छः बजे से पहले और आफ्टर सेवन पी एम जो है वो वर्क करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते हैं। अगर वो उसके लिए एग्री होती हैं तो जो एस्टेब्लिशमेंट है उसकी ये ड्यूटी हो जाती है उनकी सेफ्टी का काम करे, उसी के साथ उनके वर्किंग आवर्स और जो हॉलीडेज़ है उनका भी ध्यान रखा जाए। फर्स्ट टाइम जो है ऐसा हुआ है कि कॉन्ट्रैक्चुअल लेबर्स के तो चलो फिर भी बात हो जाया करती थी, फर्स्ट टाइम हिस्ट्री में ऐसा हुआ है कि लेबर कोड्स के अंदर जो ट्रांसजेंडर्स के राइट्स हैं उनको भी रिकॉग्नाइज किया गया है, ताकि ट्रांसजेंडर कम्युनिटी जो अपना एक कन्वेंशनल वर्क इतने सालों से करती आ रही थी उसको छोड़ के जो है वो एक नॉर्मल पर्सन की तरह जीना शुरू करे और हमारी इंडस्ट्रीज़ में आके इन्वॉल्व हो और अपना कॉन्ट्रीब्यूशन दे। तो उसी के लिए जो इंडस्ट्रियल एस्टेब्लिशमेंट है उनमें मैंडेटरी किया गया है कि वॉशरूम, बाथिंग प्लेसेस और जो लोकल रूम्स है वो मेल, फीमेल और जो ट्रांसजेंडर एम्प्लॉयज़ है सबके लिए अलग अलग बनाए जाएंगे। तो ट्रांसजेंडर पर्सन्स को भी अब प्रॉपर एक यहाँ पे रिकॉग्निशन दिया जा रहा है। नेक्स्ट और लास्ट आता है यहाँ पे code on social security bill. उसके बाद हम एडवांटेजेस, क्रिटिसिज्म, इन सारी चीज़ों को देखेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले जो है इसके अंदर नाइन सोशल सिक्योरिटी लॉज को रिप्लेस किया गया है, जैसे कि मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट हो गया, एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड एक्ट है, एम्प्लॉइज पेंशन स्कीम है, एम्प्लॉइज कंपनसेशन एक्ट है और भी बाकी सारी इसके अंदर सबस्यूम कर दी गई है। यहाँ पे ये जो कोड है इसके अंदर जो सोशल सिक्योरिटी का कवरेज प्रोवाइड किया जाता था उसको यूनिवर्सलाइज कर दिया गया है, मतलब कि सभी वर्कर्स जो हैं जो कि फॉर्मल के अंदर थे, ऑर्गेनाइज सेक्टर के अंदर थे, उनके अलावा जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर्स के अंदर वर्कर्स काम कर रहे हैं, जैसे माइग्रेंट वर्कर्स हैं, गिग वर्कर्स हैं, प्लेटफॉर्म वर्कर्स हैं, ये सारे जो डिटेल्स हैं मैंने डिफरेंसेस वाली वीडियो में अच्छे से डिटेल में बता रखा है, आप उसको ज़रूर देखें, वो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है आपके लिए। तो ये जो है उनके ऊपर सबके ऊपर कोड जो है वो अप्लाई होगा। यहाँ पे पहली बार ऐसा हुआ है कि जो प्रोविजंस है सोशल सिक्योरिटी के वो एग्रीकल्चर वर्कर्स के लिए भी एक्सटेंड किए गए हैं, तो एग्रीकल्चर सेक्टर को भी इसके अंदर इंक्लूड किया गया है। और उसी के साथ क्या हुआ करता था कि जो ग्रेट्यूटी पेमेंट दी जाती थी वर्कर्स को उसके टाइम लिमिट को डिक्रीज कर दिया गया है। पहले जो था वो फाइव ईयर्स के बाद दी जाया करती थी कि अगर आप कंटिन्यू सर्विस में है, अब उसको घटा के जो है वो वन ईयर का टाइम पीरियड कर दिया गया है। और ये हर किसी काइंड ऑफ एम्प्लॉयज़ को दी जाएगी, फिक्स टर्म एम्प्लॉयज़ हो गए, कॉन्ट्रैक्ट लेबर हो गए, डेली या मंथली वेज वर्कर से सभी को ये प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है। अब जो ये लेबर कोड्स बनाए गए हैं ये तो हमने डिस्कस कर लिया, अब इसके बेनिफिट्स क्या होंगे ये आपको पता होना चाहिए। पहली बात तो ये है कि जो भी कॉम्प्लेक्स लॉ अब तक कंट्री के अंदर थी, मतलब आप ये देखिए हंड्रेड हो गई स्टेट लॉज आपकी, सेंट्रल लॉज हो गई, तो टोटल जो है total twenty five central labour laws जो है उनको सबस्यूम करके इन थ्री कोड्स को बनाया गया है। और जो हंड्रेड लॉज थी स्टेट की और फोर्टी थी सेंट्रल लॉज की, उन सबको सिंप्लीफाई किया गया है और कंसोलिडेट किया गया है। और ये जो बिल था ये पिछले सत्रह सालों से जो था वो था, बट अब इसके ऊपर कोड सही में मतलब कि जो चीज़ें हैं वो बनाई गई है, क्योंकि टू थाउजेंड टू में ये रिकमेंडेशन दी गई थी सेकेंड नेशनल कमीशन के थ्रू। तो इससे क्या होगा कि जो इंडस्ट्रीज़ है और जो एम्प्लॉयमेंट है उनको एक बिग बूस्ट मिलेगा। और उसी के साथ जो एक इतनी सारी डेफिनेशंस आ जाया करती थी कि इसकी डेफिनेशन याद करो, उसकी डेफिनेशन याद करो, अब जो ये मल्टीप्लिसिटी हुआ करती थी डेफिनेशंस की वो रिड्यूस हो जाएगी और उसी के साथ जो है अथॉरिटी है उसकी मल्टीप्लिसिटी को रिड्यूस कर दिया जाएगा। मतलब यहाँ पे एक अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट बना दी गई, मतलब कि हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट। उसी के साथ जो डिस्प्यूट रेजोल्यूशन है उसको थोड़ा इजी बनाया गया है, जैसे कि ग्रीवेंस टेबल्स बनाई जाएंगी, ग्रीवेंस जो है कमिटीज़ बनाई जाएंगी, जो स्ट्राइक्स हैं उनके प्रोसेसेस को आ, मतलब कि अर्ली वे जो है रेजोल्यूशन ऑफ डिस्प्यूट्स के लिए वो बनाए गए हैं। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस जो है वो इससे इंप्रूव होगा, क्योंकि कुछ इकोनॉमिस्ट ये कह रहे हैं कि ये जो रिफॉर्म्स है ये इन्वेस्टमेंट और improve ease of doing business हमारी कंट्री के अंदर करेगा, क्योंकि कॉम्प्लेक्सिटी जो रिड्यूस हो जाएगी तो इससे लोग ज़्यादा अट्रैक्ट होंगे ना हमारी उसके मतलब कि इकोनॉमी के अंदर। उसी के साथ जो हम मॉडर्नाइज कर रहे हैं अपने रेगुलेशंस को, फ्लेक्सिबिलिटी को इंक्रीज कर रहे हैं सेफ्टी वर्किंग कंडीशंस के लिए, उससे भी ज़्यादा से ज़्यादा बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट होंगी। फिर बेनिफिट्स जो हैं वो लेबर के बहुत ज़्यादा प्रोवाइड किए गए हैं, जैसे थ्री लेबर कोड्स के अंदर फिक्स टर्म एम्प्लॉयमेंट को प्रमोट करने की बात की गई है, जो ट्रेड यूनियंस का इन्फ्लुएंस है उसको रिड्यूस करने की बात की गई है, वहीं पर जो social security net informal sector हैं वर्कर्स को उनके लिए भी प्रोवाइड किया गया है, एक्सटेंड किया गया है। अब क्या क्या कंसर्न्स हैं, क्या क्या चैलेंजेस आपको है जो मैंने पहले क्वेश्चंस में भी आपको क्वेश्चन में आपको मेंशन किया था, तो कंसर्न यहाँ पे क्या है, पहली बात तो ये इंटरेस्ट ऑफ एम्प्लॉयज़ के अगेंस्ट है। जैसे हमने पहला ही पॉइंट जो सिंपल देखा था कि जो एम्प्लॉयर है वो कभी भी किसी को हायर भी कर सकता है और फायर भी कर सकता है, तो यहाँ पे ये जो hire and fire the employee at will, मतलब अपनी मर्जी से जो ये करने का प्रोविज़न दिया गया है ये गलत है यहाँ पे। उसी के साथ जो कंपनीज है वो अपनी मतलब कंपनीज जो होगा वो arbitrary services condition for workers provide कर सकती है, क्योंकि ये देखिए जब कोरोना के टाइम में रिसेशन आया है तो उसके बाद कितनी लेबर लॉज को फ्लेक्सिबल कर दिया गया कि अब लेबर लॉज जो है वो तीन चार सालों के लिए नहीं आएंगी, मतलब कि इंप्लीमेंट नहीं होगी, तो आप जो लेबर्स है उनके साथ किसी भी तरीके से डील कर सकते हैं, उनकी सर्विस कंडीशंस को कैसे भी मैनिपुलेट कर सकते हैं। फ्री हैंड जो है वो स्टेट को दे दिया गया, जो मैंने अभी आपको बताया। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने इसके लिए बहुत बड़ा क्रिटिसिज्म जो है वो फेस किया है, जो स्टेट्स को लेबर राइट्स के वॉयलेशंस का है कि लेबर राइट्स के वॉयलेट किए गए हैं। यहाँ पे लेबर इश्यूज जो कंकरेंट लिस्ट के अंदर था उसके ऊपर यूनियन मिनिस्टर ने लॉ बना दिया और फ्लेक्सिबिलिटी बहुत ज़्यादा दे दी गई है जो एस्टेब्लिशमेंट है कि वो जो मर्जी चाहे चेंज अपनी विश के अकॉर्डिंग कर सकते हैं।
उसके साथ जो इंडस्ट्रियल पीस है उसके ऊपर अफेक्ट पड़ेगा। तो यहाँ पे आप सिंपल सी चीज़ देखिए कि कोई जो वर्कर है फैक्ट्री के अंदर काम कर रहा है उसको अगर स्ट्राइक करनी है तो वो आप 14 डेज पहले का नोटिस देगा। तो अब आप ये देखिए कि मैं हूँ, मेरे को स्ट्राइक करनी है, मैंने अपने बॉस को दे दिया कि भाई 14 डेज बाद मैं स्ट्राइक करने वाली हूँ। अब बॉस का डंडा तो हर टाइम मेरे सिर पर रहेगा ना, सारे मेरे को घूरेंगे, मेरे ऊपर पॉइंट करेंगे, तो उससे इंडस्ट्रियल पीस खत्म होगा, लड़ाई झगड़े का माहौल बनेगा। अगर मैं अगले ही दिन स्ट्राइक कर देती तो वो प्रिपेयर ही नहीं हो पाते, ऐसा कुछ माहौल ही नहीं बनता, बल्कि वो मुझे बुला लेते कि भाई आ जाओ बात कर लेते हैं। तो इस तरीके का इंडस्ट्रियल पीस जो है वो अफेक्ट होगा। वहीं पे जो स्टैंडिंग कमेटी ऑन लेबर था, ये वाला जो पॉइंट है, ये आपने अब आप ये वाला जो पॉइंट है इस आप इसको प्रूव करने के लिए, मतलब कि एक जो है फैक्ट देने के लिए आप इस वाले पॉइंट को डाल सकते हैं कि जो स्टैंडिंग कमेटी ऑन लेबर था उन्होंने भी रिकमेंड किया था कि ये जो एक्सपेंशन किया जा रहा है, मतलब ये जो नोटिस पीरियड की चीज़ है, मतलब कि पब्लिक यूटिलिटी से ज़्यादा जो की जा रही है वो अगेंस्ट है, मतलब कि इसकी ज़रूरत नहीं है। तो ये वाला पॉइंट आप इसमें डाल सकते हैं, ठीक है। अब कंक्लूजन के ऊपर आते हैं कि पूरे इसके अंदर भी दो तीन फैक्ट्स को हम डिस्कस करते हैं। तो जो हमारा पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे हुआ था, जिसके ऊपर भी मैंने वीडियो बना रखी है, आपको प्लेलिस्ट के अंदर ही वो मिल जाएगी, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सर्वे। तो यहाँ पे 71% जो है रेगुलर वेज सैलरीड वर्कर्स जो है, अगर हम उनको देखते हैं तो वो नॉन एग्रीकल्चरल सेक्टर में, बट उनका जो कॉन्ट्रैक्ट होता है एम्प्लॉयमेंट का वो कोई भी रिटर्न कॉन्ट्रैक्ट नहीं होता है। तो इस वजह से 50% जो होते हैं इन 71% में से इनको कोई सोशल सिक्योरिटी कवर ही नहीं मिलता है। तो ये जो न्यू लॉज आई हैं जो कि सिंप्लीफाई कर रही हैं कंप्लायंस को और आ, मतलब कि एक नया इंसेंटिव दे रही है, तो उससे वर्क फोर्स जो है उसका फॉर्मलाइजेशन होने के चांसेस है। So this is a good thing. Second जो है यहाँ पे एक आ गया है कि जो न्यू लेबर कोड्स आए हैं वो जो भी गुड क्वालिटी जॉब्स है उनको इंक्रीज करेंगे ग्रोइंग वर्कफोर्स के लिए, और उसी के साथ जो राइजिंग एस्पिरेशंस होती हैं आउट माइग्रेशन ऑफ लेबर्स की एग्रीकल्चर से, उसको बढ़ावा देगी कि मतलब एग्रीकल्चर से बढ़ के जो है लोग आगे सोचेंगे, माइग्रेट करना शुरू करेंगे एग्रीकल्चर सेक्टर से, क्योंकि एग्रीकल्चर में ही सब घुसे हुए हैं अभी इस, इस टाइम पीरियड में। तो उससे क्या होगा कि एक जो स्किल कॉस्ट है वो इम्प्रूव होगी और हमारी जो इकोनॉमिक रिकवरी है वो पोस्ट कोविड नाइन्टीन ज़्यादा स्पीड से हो पाएगी। तो ये वाली जो चीज़ें ये सारी है, ये बस एक फिगर है जो मुझे लगा कि शायद आप अपने फ्लो चार्ट में डाल सकते हैं अगर आप मेंस का आंसर लिख रहे हैं। तो ये वाली जो जो पिक्चर है ये मैं Telegram चैनल पे पोस्ट कर दूंगी, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो इसको भी आप पढ़ लीजिए, पहले मैं इसको पढ़ा चुकी हूँ, इस वजह से अब मैं दोबारा इसमें डिटेल में नहीं जा रही हूँ। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट हम आपके लिए तभी ला सकते हैं जब चैनल की ग्रोथ होगी। तो थैंक यू सो मच.